हेलो देरी स्टुडेंट्स वालकम टू मैंने ब्रींज मैं संचुता जैन आप सभी के सेस्टी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए इंक्रिडबल एंडिया के सीरीज में आज बहुती टेस्टी जानकारी आप पूलेंगे रोज आप बोलते थे कि एक महात्वपूर्ठ जानकारी लेकिन आज एक बहुती स्वादिस्ट जानकारी क्योंकि आज हम बात करने हाले हैं भारत के भोजण के बारे में जी हाँ भारत का बोजन पूरी दुनिया भर में मशुहूर है तो शेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी हो जादा से जादा आज की इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें शेयर कर दें साथ यसाथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें क्योंकि मैगनेट ब्रेंस प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे कोर्स प्री आप कॉस्ट हाई क्वालिट एजुकेशन के साथ फुल्ले और नाइस कंप्लीट कोर्स के साथ जी हाँ हम आपके लिए कई सारे चॉप कोर्स हिंदी और इन इस दोनों मीजियम में प्रोवाइड कराते हैं सीबेसी बोट के लावा अधर स्टेट बोट के स्लेवस को भी कंप्लीट कराया जाता है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और शुरू करते हैं आज का ये शेशन भारत के भोजन के बारे में हम सभी जानते हैं भारत जो है एक बहुत ही जादा डाइवर्ट सिटी वाला देश है यानि की विविदताओं से भरा हुआ देश है यहाँ पर अलग अलग प्रदेश हैं अलग अलग जगे की संस्कृती अलग अलग है रहेंस हैं अलग है धर्म अलग अलग है तो भई खान पान भी अलग रहेगा की नहीं कान पान में भी विविदताओं दिखाई देगी भारत में विविदताओं भोजन की संस्कृती है ज जगय का आपको एक अलग और अनूठा स्वाद दिखाई देगा तो चलिए समस्ते हैं आंगे की बात अब देखें हम अलग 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 दिशाओं के आधार पर भोजन को देखते हैं उत्तर भारती भोजन की सबसे पहले हम बात करें तो नौर्थ इंडियन पूड में आता है कि इटली डोसा सामबर यह सब फेमस होते हैं वहां पर पूर्वी भारती भोजन की हम बात करें तो माजिर जोल मिस्टी दोई पिते लिट्टी चोखा यह सब जो है पूर्वी भारती भोजन है पश्मी भारती भोजन की अगर हम बात करें तो ढोकला थेपला पूरन पोली गोवन फिश करी यह सब फैमस होता है ठीक है इसके बाद प्रमुक सामगरी की बात करें कि आखिर भारतिय भोजन को बनाने में किन किन सामगरी का प्रयोग किया जाता है तो सबसे पहले बात करते हैं अनाजों की अनाज में सभी जानते हैं चावल गेहूं बाजरा जो कई सार होते हैं दालों की बात करें तो मसूर अरहर चना मूम मसाले की बात करें क्योंकि स्वात तो खाने में किससे आता है मसालों से ही आता है अल्दी धनिया जीरा गरम मसाला एक्सेक्ट्रा यह सम मसालों का प्रयोग होता है सबजियों की बात करें तो आलू को भी पालक बैगन कई सारी ऐसी सबजिया हैं, फलों का प्रयोग होता है, मिठाईयों की बात करें, गुलाब जामुन, रसगुला, बर्फी, लड़ू, पायसम, पायसम को खीर बोला जाता है, ये सब चीज़े भारत के अंदर ही बनती हैं, और भारत के प्रमुख भोजन के रूप में जानी जा तो दक्षण भारत में कॉफी में भी फिल्टर कॉफी का प्रयोग सबसे जादा किया जाता है, और उत्तरी भारत की बात करें, तो चाय, मसाला चाय, ठीक है, यानि की चाय और कॉफी जो है मुख्य पेव पदार्थ है, अल्राइट, अब खाना पकाने की विधियों की बात करें, बही कौन-कौन सा भोजन बनता है ये बात कर ली, किन चीजों से बनता है वो बात कर ली, अब बनता कैसे है, खाना पकाने की विधियां क्या है भारत में, तो देखें, तवे पर खाना बनता है, तंदूर में खाना बनता है, और गुनने के द्वारा यानि की सेकने के द्वारा खाना बनता है उबाल कर खाना बनता है तलने के द्वारा यान की घीया तेल मेड़ी फ्राई भी खाना होता है यह होती है खाना पकाने की विधिया प्रेशर कोकर का भी प्रयोग होता है जिससे धीमी आज पर खाना पकता है उसके बाद खाद्य संसकार की बात करें तो विभिन्नत त्यवहार और अवसरों पर विशेश भोजनों का बड़े बड़े भोज का आयोजन किया जाता है जैसे किसी के यहाँ शादी ब्याह है तो शादी ब्याह है या कोई फंक्शन है तो कई लोगों को अमंतरित किया जाता है भोजन पर प्रसाद की रूप में भी थोड़ा सा भोचन दिया जाता है तो धार में के स्थिलों में विशेश भोजन जैसे लड़ू, किचडी और हल्वा प्रसाद के रूप में भी दिया जाता है अचार उचटनी जो खाने के स्वाद को और जादा बढ़ा देते हैं तो आम का चान, निवु का चार, धनिया चटनी, पुदीना चटनी, नारियल चटनी इतने प्रकार की और कई प्रकार की चटनियों का प्रयोग हमारे भारती भोजन में हमारी थाली में होता है सड़क किनारे बोजन जिसे हम स्ट्रीट फूड कहते हैं यह कैसे भूल जाएंगे हम? क्योंकि स्ट्रीट फूड बहुत ही फेमस है और बहुत जादा लाब भी इससे लोगों को प्राप्त होता है ठीक है तो भारती स्ट्रीट फूड की विविदता और प्रशिद्धी की बात करें तो स्ट्रीट फूड में क्या क्या मिलता है फुलकी, चांट यान की गोलगपे, बेलपुरी, पावजी, समुसा का चोड़ी और कई प्रकार के पस्ट फूड भी हमें स्ट्रीट फूड में देखने को मिलते हैं स्वास्तिर पोशन की बात करें तो क्या भारतिय भोजन स्वास्तिर पोशन की द्रस्टी से सही साबित होता है स्वास्ति वर्धक है पोशड युक्त है जी हां क्योंकि भारति भोजन में कई सारे मसालों का प्रयोग किया जाता है कई सारे पोशक्तत्व भारती भोजन में होते हैं तो आयर्वाइद एक दृष्टी से भारती भोजन का बहुती महत्व है संतुलित आहार की बात करें सात्विक भोजन की बात करें अनाज दाले सबजिया फल दूद और मसालों का संतुलन पारंपरिक भारती आहार स्वास्ति प्रद विशेस्ताएं पारम पर एक भारती आहार जो है हमारा पुराना बोजह ने फास्ट पूर तो भई दुनिया के अन्य देशों की देन है लेकिन जिसकी चर्चा हमने करी है वो शुद्ध भारती बोजह ने क्या यहां पर इटालियन और चाइनीज और जैपैनीज किसी और इसका मैंने नाम लि है तो जो पारम पर एक भारती आहार है उसकी कई सारी स्वास्तिप्रद विशेशताएं भी है काद्य संयोजन की बात करेंगी खाना कैसे खाया जाता है माना गी दाल है चावल है गेहूं है सब कुछ है लेकिन किसके साथ क्या-क्या खाया जाता है तो अधिक तक देखने मे आता है दाल चावल हम साथ में खाते हैं रोटी सब्जी हम साथ में खाते हैं दक्षण भारत में चावल सांभर खाते हैं रसम चावल खाते हैं ठीक है क्लियर है तो यह वो गया खाद्य संयोजन विकास और आधुनिकता की बात करें तो पारंपरिक वेंजनों में अब आध की समरत्थ सांस्कृतिक धरोहर और विवदता का प्रतीक है प्रतिक राज और शेत्र के अपने विशेश और अनूठे स्वाध होते हैं जो पुरिदेश की विवदता और सांस्कृतिक पहचान को दर्शाते हैं तो यह रही जानकारी एक स्वादस्ट जानकारी भारतिय आप हमारे डेली के live session और recorded session से जुनना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध हैं, Magnet Brains के YouTube channel, website और application पर, Magnet Brains इंडिया का number 100% free online education platform है, इसके अलाब अगर आप e-books और e-notes भी चाहते हैं, उसकी link भी वीडियो के description box में दी गई है, वहां से आप available कर सकते हैं, सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, हमारे पास आपके लिए कई सारे चॉप कोर्से सिंधी और इंगलिस दौनों मीजयम में उपलब्ध हैं, CBAC वोट के साथ सा दिल्ली वोट, भिहार वोट, MP वोट, UP वोट, राजस्तान वोट के सिलेबस को कवर कराया जाता है, काफी सारे special courses हैं, जैस प्राप्त कर सकते हैं, तो आज के शेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, हमारे साथ बने रहे हैं, जुडे रहे हैं, पढ़ते रहे हैं, खुश हैया, थैंक सो मच